सच बोलकर दिल तोड़ देना पर दिलासा मत करना नहीं होते क्यों भई क्या उनके सीने में दिल नहीं होता या दिल के जजबात सच्चे नहीं होते फिर क्यों रोते हुए लड़के अच्छे नहीं होते न बो जानती है और न तू ही जानता है मैं कैसा हूँ यह वो खुदा ही जानता है और अपना हाल किसे बया करने है दोस्त कबर का हाल दो बस मुर्दा ही जानता है फूल और चोकलेट से प्यार का इजहार करना, चांद और तारे तोड कर लाने का वादा करना ये तरीके हैं आजकल प्यार जिताने के जो सभी को लगते हैं अच्छे, पर पता नहीं क्यों मुझे ट्रेक्ट नहीं करते इन में चंचलता है, अलहडता है, अपरिपक्व है अभी ताजा ताजा अचार की तरहां, ये इश्क थोड़ा कच्छा लगता है थोड़ा वक्त तो दीज ये साहिब, जैसे जैसे पुराना होगा ये अचार भढ़ती जाएगी इसकी खुश्बू औस वाद फिर ये अचार मुझे अच्छा लगता है, ऐसे वाला इश्क मुझे पक्का लगता है ये मोका देती है, ये जिन्दगी हर रोज किसी को दोखा देती है चालिस पार के बाद चेहरा उतना कमसिन नहीं रहता बालों में सफेदी जहांकने लगती है चश्मे का नंबर भी बढ़ने लगता है पर पती पतनी का दिश्ता उतार चड़ाव के बाद संभलने लगता है ये वाला इश्क मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ये इश्क जिसमें वो इनसान नहीं हो सकता व्यकबाई के इंसानियत नहों जिसमें वो इंसान नहीं हो सकता और जो ख़्ुद पेट से जनमा हो वो भगवान नहीं हो ना रोमियो जुलेत बनके रहते हैं, ना सरपनों में कोई रहते हैं, महेंगे गिफ्ट देना इन्हे अश्त खेः भावच मोंना सकता है वैस्थ को आपको यह मीड एज्ड कपल साथ लेकर चलता है यह वाला इश्क मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ये इश्क मुझे पक्का लगता है पलकें बंद करने से हाद से टला नहीं करते और विना कोशिस की ये मुकाम मिला नहीं करते शिक्वे उल्हाने पीछे छूट गए ना रहा अबरूठना मनाना तारीफों के कसीदे कसने भी रह गए पर ये जो मन है ना एक दूसरे के दिल की बात खूब समझता है ये वाला इश्क मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ये इश्क मुझे पक्का लगता है और जो रिष्टे सक्की बन्याद पर कायम हो वेक भाई जो रिष्टे सक्की बन्याद पर कायम हो वो रिष्टे जादा दिन फिर चला नहीं करते जो रिष्टे सक्की बन्याद पर कायम है